बीना कोई app डाउनलोड किये बीना कोई software डाउनलोड किये free में आप लोग अपने mobile phone पे transparent animated overlay कैसे बना सकते हैं अपने turnip light stream के लिए वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो ना ही आपको काई master app की ज़रूरत पड़ेगी ना ही आपको किसी other video editor application की ज़रूरत है आपको बस अपने phone में internet browser की ज़रूरत है और internet browser पे हम लोग बनाएंगे animated overlay तो चलो सिधे वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो पसंद आएगी तो बढ़ वीडियो को like ज़रूर कर देना subscribe नहीं कियो इस channel को subscribe भी कर दो बहुत सारो लोगों ने subscribe तो करके रखा है बट वो bell notification वाला जो icon होता है इसको touch नहीं किया है तो वह आली button भी दबादो तो सबसे पहले तो आप लोग अपने फोन में ब्राउजर open कर ले और वहाँ पर आप लोगो को captain.com की website पर जाने के बाद यहाँ पर आप लोगो sign in कर लेना है Google से अपने sign in कर लो sign in कर लोगे तो watermark में आएगा sign in नहीं करोगे तो watermark आएगा में अजने कर लोगे तो sign in करलो अर और sign in कर लोगे यहाँ पर आपको new content पी स्टार्ट टंट पर त्च करने के बाद है यहाँ पर आप लोगो start with a blank canvas पे हम लोगो start with blank canvas पी टच करने के बाद यहाँ पर to edit Edit Background वाले option पर जाना है, Edit Background वाले option को टच करने के बाद 16 is to 9, 16 is to 9 सिलेट कर लो, उसके बाद आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा, अब यहाँ पर हम लोग अपने overlay का एक background सिलेट करेंगे, तो menu में जाएंगे, और वहाँ पर जाने का एक videos वाले option में जाएंगे, और वहाँ पर सर्च कर लेंगे, smoke या फिर particle, आपको जैसा भी अपने animated overlay का background चीए, वैसा आप लोग सर्च कर लो, मैंने यहाँ पर particles सर्च कर लिया, आपको अबर smoke चीए, तो आप लोग smoke भी सर्च कर सकते हो, या फिर अपने हिसाप से कुछ भी सर्च करना है कर सकते हो, तो यहाँ पर मैं नीचे, तो यहाँ पर मैंने इसको नीचे adjust कर दिया, या कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा, आप लोग देख सकते हो, तो ऐसा हमारा animated overlay का background रहेगा, ठीक है, इतना करने के बाद, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर उसको video track को select करेंगे, और edit video पे टच करेंगे, औ यहाँ पर हम लोग सिर्फ इस video की 5 second की clip select करेंगे, तो समझे लोग 10 second से लेके 15 second तक की जो clip है, उतनी ही हमको use करना है, क्योंकि हमको सिर्फ 5 second का ही बनाना है इस overlay को, तो यहाँ पर हमने 5 second का जो duration है वो रख लिया है, और यहाँ पर नीचे video track को adjust कर लेंगे, हम लोग स्टा एड मीडिया करेंगे, एड मीडिया करके हम लोग कोई भी character की PNG यहाँ पर upload कर सकते हैं, अब बहुत सारे characters की जो PNG है, उसका जो pack है वो मैं दे दूँगा description में, वहाँ पर आप लोग click करके उस PNG pack को download कर सकते हो, character के वो सारे free fire की PNGs है, बट वो सारे characters की PNG बहुत ही जब वो character select करना यहाँ पर इसको simply touch करके मैं इसको add कर लूगा अपने timeline में, तो यहाँ पर देख सकते हैं, आप लोग मैंने character को add कर दिया है, अब इसको upload को adjust कर लेना है, अपने हिसाब से जितना बड़ आपको character चाहिए, जितना छोटा चाहिए, उसको अपने हिसाब से adjust कर लेन और slow पर select कर दूगा, slow पर select करके यहाँ पर done कर दूगा, तब आप लोग देख सकते हैं, character को एक animation मिल चुका है, तो आपको दिखाता हूँ, यह देखो, यहाँ पर आपको character का animation दिखाई दे रहे है, तो इसको आप लोग starting, इसको भी 5 second का बनाने कि पहले तो इसको select करके, character इमेज को भी यहाँ पर drag कर लेंगे नीचे timeline में, उसके बाद वहाँ पर edit image पर जाएंगे, timing में जाएंगे, timing में जाने के बाद यहाँ पर end time 5 second का कर देंगे, मतलब 5 second तक वो image दिखाई देना चाहिए, क्योंकि हमारा overlay बन रहा है वो भी 5 second का है, तो यह कुछ इस प्रकार इसका option दिखाई देगा, plugins पर जाओ और यहाँ पर आपको एक Giphy text करके दिखाई देगा, वहाँ पर आप लोग select कर सकते हो, और यहाँ पर आप लोग को जो भी text को animate करना है, वो text यहाँ पर लिख लो, जैसे मैं exposure लिख लेता हूँ यहाँ पर, exposure मैं लिख दूँगा और animate पर क्लिक कर दूँगा, animate पर क्लिक करने के बाद, यहाँ पर exposure नाम के बहुत सारे animated text जो है, वो generate हो जाएंगे, जो खुदी animate हो रहे है already, तो इन में से आपको ऐसे करके use करना है तो आप ऐसे भी use कर सकते है, और एक तरीका है वो भी मैं आप लोग को आगे बताऊंगा, इसको select करके, फिर edit image पर जाना है, इसको भी 5 seconds का हम लोग कर देंगे, तो यहाँ पर मुसको 5 seconds कर दूँगा, और यहाँ पर done कर दूँगा, done करने के बाद में, अब यहाँ पर इसको भी हम लोग resize कर लेंगे, अपने हिसापसे, जैसा भी आपको resize करना है, वैसा आप लोग resize एक और option मिलेगा text वाला, उसको आप लोग select कर सकते हो, और कोई भी font का text यहाँ से, आप लोग select कर सकते हो, कोई भी font को, और अपना text जो भी आपको add करना है, वो आप लोग add कर सकते हो, उसको अपने हिसाप से color दे सकते हो, font size रख सकते हो, सारी चीज़ों को अपने हिसाप स और both select कर लूँगा intro order both और यहाँ पर done कर दूँगा तो अब आप लोग देख सकते हो हमारे text को भी एक animation मिल गया है हमारा जो text है वो भी slide होके उपर आएगा और जाते में slide होके नीचे जाएगा तो कुछ इस प्रकार से आप लोग अपना पूरा overlay बना सकते हो और आपको जो भी add करना है वो सारी चीज़े भी आप लोग add कर सकते हो जितना interesting आप लोग बनाना है उतना interesting आप लोग बना सकते हो तो जैसे आपको overlay पूरा बन जाएगा जब आपको लग रहा है पूरा ready हो चुका है अपको setting वाल आएकन पर टच करना है उपर और यहां पर जिफ सिलेट कर लेना है output file में जिफ सिलेट कर लोगे उसके बाद में हम लोगों को आप सबसे main काम इसको transparent करने के लिए setting वाल आएकन पर वापस से touch करना है और यहाँ पर touch करने के बाद में background में आपको transparent select कर लेना है transparent background आप जैसे select कर लोगे तो आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो overlay है वो transparent अब हो चुका है तो अब यह transparent overlay हो चुका है तो इसको download करने के लिए आपको उपर export gif वाला जो option है वहाँ पर आप लोग को touch कर लेना है और आपका जो overlay है वो export हो जाएगा तो अब आप लोगों ने अपना animated overlay बना के अपने phone में download कर लिया है उसको turnip में कैसे add करना है वो भी में आप लोगों बता देता हूँ आप लोगों को turnip में ऐसा कुछ option दिखाई देता है यहाँ पर आपको touch करना है add custom overlay वाले option पर आपको touch करना है और वहाँ पर touch करने के बाद में आप लोगों को अपना जो आपने डाउनलोड किया है अभी जिफ फाइल जो animated overlay की जिफ फाइल है उसको select कर लेना है और उसको आपको आपके add कर देना है तो बस हो गया आपका animated overlay add अब आप लोग live stream कर सकते है अपने animated overlay के साथ में तो वाइस उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो देखके मजा है होगा और आपको समझ में होगा कि आपको transparent animated overlay कैसे बनाना है अपने turnip live stream के लिए जिफ फाइल कैसे इसको वो सारी चीज़े आपको समझ में आ गई होगी वीडियो अच्छी लगी तरह वीडियो को like जरूर कर दो subscribe नहीं किया तो subscribe भी कर दो यह वीडियो को हम लोग यहाँ पर end करते है मैं मिलता हूँ आप लोगों से next video में तब तक के लिए बाई बाई